प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने राष्ट्रपति के अभिभाषण पर धन्यवाद प्रस्ताव पर हुई बहस का दिया जवाब, कहा कोरोना काल के बाद विश्व एक नई व्यवस्थाओं की तरफ तेजी से बढ़ रहा है आगे। जनजातीय कार्य मंत्री अर्जुन मुंडा ने अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति आदेश संविधान संशोधन विधेयक 2022 आज राज्यसभा में किया पेश। सिल्क उद्योग का निरीक्षण करने गोड्डा जिले के भगैया पहुँची नीति आयोग की टीम, बुनकरों को हर संभव सहायता का दिलाया भरोसा। और खूंटी जिला पुलिस और सीआरपीएफ जवानों ने साझा अभियान चलाकर नक्सली संगठन पीएलएफआई के तीन सदस्यों को किया गिरफ्तार। नमस्कार, खबरें झारखंड में आपका स्वागत है। मैं हूँ संध्या देमता और समाचारों में आगे बढ़ने से पहले ये संदेश। देश के कई हिस्सों में कोरोना संक्रमण तेजी से फैल रहा है। हमारी अपील है कि आप सतर्क रहें और 15 से 18 वर्ष के किशोरों सहित अन्य लोगों के टीकाकरण में मदद करें। कोरोना वायरस के नए स्वरूप ओमिक्रॉन से चिंता बढ़ी है। सुरक्षित रहने के लिए कृपया तीन सरल उपायों का पालन अवश्य करें। मास्क पहने, दो गज की सुरक्षित दूरी बनाए रखें, हाथ और चेहरा साफ रखें। कोविड से संबंधित किसी भी जानकारी और मार्गदर्शन के लिए राष्ट्रीय हेल्पलाइन नंबर शून्य एक एक दो तीन नौ सात आठ शून्य चार छह और एक शून्य सात पाँच पर संपर्क करें। और अब समाचार विस्तार से। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज लोकसभा में राष्ट्रपति के अभिभाषण पर धन्यवाद प्रस्ताव पर हुई बहस का जवाब दिया। प्रधानमंत्री ने कहा कि कोरोना काल के बाद विश्व एक नए वर्ल्ड ऑर्डर, नई व्यवस्थाओं की तरफ बहुत तेजी से आगे बढ़ रहा है। ये एक ऐसा टर्निंग पॉइंट है कि देश को भी इस अवसर को गंवाना नहीं चाहिए।
जो भी पक्का घर पाता है वो गरीब आज लखपति की श्रेणी में भी आ जाता है। कौन हिंदुस्तानी होगा जिसको इस बात को सुनकर के गर्व न हो कि आज देश के गरीब से गरीब के घर में शौचालय बना है। आज खुले में शौच से देश के गाँव भी मुक्त हुए हैं। कौन खुश नहीं है? कौन खुश है?
तरीका ठीक नहीं है। हो गया? नहीं, प्लीज अधीर जी। मैं बैठने के लिए तैयार हूं। आप बोलिए। नहीं नहीं, प्लीज अधीर जी। आपको धन्यवाद करके शुरू करूं। बहुत बहुत धन्यवाद।
राज्यसभा में आज स्वर कोकिला लता मंगेशकर को श्रद्धांजलि दी गई। राज्यसभा के सांसदों ने दो मिनट का मौन रखकर स्वर कोकिला को श्रद्धांजलि दी और लता मंगेशकर की याद में एक घंटे के लिए राज्यसभा की कार्यवाही स्थगित कर दी गई। दोपहर बाद भी लोकसभा में लता मंगेशकर को श्रद्धांजलि दी गई और कार्यवाही भी एक घंटे के लिए स्थगित रही।
That began back then culminated with her acquiring a status of legend in the world of music. Lataji also served as a nominated member of this house from November 1999 to November 2005.
जनजातीय कार्य मंत्री अर्जुन मुंडा ने अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति आदेश संविधान संशोधन विधेयक 2022 आज राज्यसभा में पेश किया। इस विधेयक में 1950 के अनुसूचित जाति संविधान आदेश की सूची से झारखंड में भोक्ता समुदाय को अनुसूचित जाति से हटाने और कुछ अन्य समुदायों को जनजातीय सूची में जोड़ने का प्रावधान है।
1950 तथा झारखंड राज्य के संबंध में अनुसूचित जनजातियों की सूची में कतिपय समुदायों को सम्मिलित करने के लिए संविधान अनुसूचित जनजाति आदेश 1950 का संशोधन करने के लिए विधेयक को पुनर्स्थापित करने की अनुमति दी जाए।
कृषि और किसान कल्याण मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर ने आज राज्यसभा में लिखित उत्तर में बताया कि सरकार ने कृषि अवसंरचना निधि के तहत 6,500 करोड़ रुपए से अधिक की राशि को मंजूरी दी है। श्री तोमर ने कहा कि इसके लिए बनाए गए विशेष पोर्टल पर अब तक 16,026 आवेदन प्राप्त हुए हैं। इनमें से 9,019 आवेदकों को सहायता राशि स्वीकृत की गई है। देश में पिछले 24 घंटे के दौरान कोविड 19 के तिरासी हजार आठ सौ छिहत्तर नए संक्रमितों की पहचान की गई, जबकि इस दौरान एक लाख निन्यानबे हजार चौवन लोग स्वस्थ भी हुए। इधर झारखंड में पिछले 24 घंटे के दौरान कोरोना के 373 नए संक्रमितों की पहचान की गई, जबकि इस दौरान 543 लोग स्वस्थ भी हुए। इसके साथ ही राज्य में सक्रिय मामलों की संख्या घटकर 2616 रह गई है।
देश में कोविड के खिलाफ जारी जंग में टीकाकरण अभियान तेज गति से जारी है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय के अनुसार देश में अब तक एक अरब उनहत्तर करोड़ तिरसठ लाख अस्सी हजार सात सौ पचपन कोविड रोधी टीके लगाए जा चुके हैं। राज्य के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन आज अपना सोलहवां मैरिज एनिवर्सरी मना रहे हैं। हेमंत सोरेन ने आज अपनी पत्नी कल्पना सोरेन और बच्चों के साथ असम के कामाख्या मंदिर में पूजा अर्चना की और राज्यवासियों के सुख समृद्धि की कामना की। कांग्रेस के सभी विधायक और मंत्री कल नई दिल्ली में पार्टी के वरिष्ठ नेता राहुल गांधी और झारखंड प्रभारी अविनाश पांडे तथा सह प्रभारी उमंग सिंघार से मुलाकात करेंगे। इस मुलाकात को लेकर स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता समेत पार्टी के कई विधायक आज नई दिल्ली के लिए रवाना हुए। वहीं पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष राजेश ठाकुर ने बताया कि लंबे अंतराल के बाद कांग्रेस विधायक हाई कमान से मिलकर अपनी बातों को रख पाएँगे।
जो लोग चुनाव जीत के जाते हैं, विधायक बनते हैं, उनकी एक मंशा होती है कि हम अपने राष्ट्रीय नेताओं से लगातार मिलते रहें। कुछ दिनों से ये संभव नहीं हो पाया था, उसको हमारे प्रभारी अविनाश पांडे जी ने, हमारे सह प्रभारी उमंग सिंघार जी ने संभव कर दिखाया है। तो निश्चित रूप से हम लोग जाकर के मिलने का काम करेंगे।
कांग्रेस सदस्यता अभियान जोर शोर से चल रहा है। इसी सिलसिले में पार्टी के प्रदेश निर्वाचन पदाधिकारी प्रकाश जोशी ने कांग्रेस पदाधिकारियों के साथ बैठक की। इस बैठक में पार्टी के सह निर्वाचन पदाधिकारी जितेंद्र कसाना और भावेश चौधरी भी उपस्थित थे। प्रदेश अध्यक्ष राजेश ठाकुर ने बताया कि सदस्यता अभियान का काम जोर शोर से चल रहा है।
दिए हैं और जितने संख्या में सभी जिला अध्यक्ष आए थे और सभी जिला के प्रभारीगण, तो हम समझते हैं कि कहीं कोई दिक्कत की बात नहीं। उन्होंने आश्वस्त किया है कि हम भारी संख्या में सदस्य बनाने का काम ऐप भी अभी जो हमारे पीआरओ और एपीआरओ आए हैं, ये लोग सारे जगह दौरा करेंगे अगले तेरह तारीख तक।
ऐप कब लॉन्च होगा सर?
आजसू पार्टी ने आज रांची स्थित अपने केंद्रीय कार्यालय से जन संग्रह धन संग्रह कार्यक्रम की शुरुआत की। कार्यक्रम के दौरान कई नए चेहरों ने पार्टी की सदस्यता ग्रहण की। कार्यक्रम के दौरान कई सदस्य ऑनलाइन भी कार्यक्रम से जुड़े रहे। मौके पर पार्टी के केंद्रीय अध्यक्ष सुदेश महतो ने कहा कि इस कार्यक्रम का मूल उद्देश्य पार्टी में राज्य के वैसे लोगों की भागीदारी सुनिश्चित करना है जो राज्य और देश हित में अपना योगदान देना चाहते हैं।
लोगों के विचारों का सम्मान करती है, उनका आदर करती है और समावेश करती है। उन विचारों का समावेश का भी निश्चय हम सभी लोगों ने लिया है। क्योंकि झारखंड किसी की एकल प्रॉपर्टी हो नहीं सकती, किसी एक सोच से कोई देश, राज्य या घर भी नहीं चलता है। तो इसलिए ज्यादा जरूरी है कि झारखंड के लिए अच्छे सोचने वाले लोगों को एक पटल पर लाना, उन्हें काम करने और नेतृत्व देने का मौका देना, और इसी की तैयारी हम सब कर रहे हैं कि एक
जो राज्य में झारखंड
कार्यक्रम के दौरान दिवंगत भारत रत्न लता मंगेशकर जी के सम्मान में एक मिनट का मौन रखा गया और उन्हें भावभीनी श्रद्धांजलि दी गई। सुदेश महतो ने अपने वक्तव्य में लता जी के निधन को देश के लिए अपूर्णीय क्षति बताया।
दिया है, भारत को स्वर दिया, भारत को जज्बा दिया और गढ़ने के हर सूत्र में खुद को शामिल किए। ऐसे सख्त लता जी का उनके ना रहने पर, उनका भविष्य में और साथ पूरे भारतवासियों को ना मिलने पर दिल की गहराई से भावभीनी।
जो राज्य में झारखंड।
कार्यक्रम को संबोधित करते हुए सांसद चंद्र प्रकाश चौधरी ने कहा कि राज्य के सभी जिलों से आज पार्टी में बड़ी संख्या में युवा और बुद्धिजीवी शामिल हो रहे हैं, जिससे पार्टी और भी मजबूत होगी।
पार्टी के द्वारा किया जा रहा है। जितने लोग अधिक से अधिक जुटेंगे, पार्टी उतना अधिक मजबूत होगा। और हमें भरोसा है कि नई टीम जो अभी बनी है, उसको जिम्मेवारियाँ भी हम लोग देने का प्रयास करेंगे।
गोड्डा जिले में ठाकुर गंगटी प्रखंड स्थित भगैया क्षेत्र सिल्क के धागे और कपड़ा उत्पादन के लिए पूरे देश में विख्यात है। नीति आयोग के मुख्य कार्यकारी अधिकारी प्रशांत कुमार और जिले के उपायुक्त भोर सिंह यादव आज भगैया गाँव पहुँचे और सिल्क उद्योग का जायजा लिया।
क्षेत्र में विजिट किया है और हमें लगता है कि यहाँ पर लोगों की जो डिमांड है कि जिस प्रकार के उपकरण दिए जाने हैं और इनका रोड का ड्रेनेज इत्यादि का और शॉपिंग एम्पोरियम वगैरह का, हम लोगों ने डीएमएफटी के माध्यम से प्रोजेक्ट ऑलरेडी इसको पास किया हुआ है और एक आध माह के अंदर ही हम लोग इसमें काम शुरू कराएँगे। और विभाग से भी हम लोग पत्राचार और बात करेंगे कि यहाँ का जो हैंडीक्राफ्ट का काम का झारक्राफ्ट का पूरा स्ट्रक्चर और इंफ्रास्ट्रक्चर लगा हुआ है, इसका भी इस्तेमाल जल्दी चालू।
खूंटी जिले की पुलिस ने रनिया थाना क्षेत्र से प्रतिबंधित नक्सली संगठन पीएलएफआई के तीन सक्रिय सदस्यों को गिरफ्तार करने में सफलता हासिल की है। गिरफ्तार नक्सली तीन फरवरी को पुलिस पर फायरिंग करने में भी शामिल थे। इस मुठभेड़ में पीएलएफआई सुप्रीमो दिनेश गोप बच निकलने में कामयाब रहा था। एसडीपीओ ओम प्रकाश तिवारी ने बताया कि गिरफ्तार नक्सलियों के पास से एक मोटरसाइकिल, पर्चा, चंदा रसीद और 11 मोबाइल फोन समेत अन्य सामान बरामद किए गए हैं।
रनिया और मैंने खूंटी जिला के रनिया थाना और चाईबासा के सीमावर्ती क्षेत्र में, जिसमें सीआरपीएफ, झारखंड जगुआर, खूंटी और चाईबासा जिला बल की टीमें शामिल थी।
और अब कुछ खबर राज्य के विभिन्न जिलों से। धनबाद रेल मंडल के पहाड़पुर में पटरी से Koderma Gomo MT special train पटरी से उतर गई। यह हादसा आज सुबह डाउन लाइन पर हुआ। इसके बाद पीछे से आ रही नई दिल्ली हावड़ा राजधानी एक्सप्रेस, नई दिल्ली सियालदह राजधानी एक्सप्रेस समेत कई ट्रेनें घंटों विभिन्न स्टेशनों पर खड़ी रहीं। धनबाद के पाथरडीह थाना क्षेत्र के झरिया सिंदरी मुख्य मार्ग पर एक कार ने खड़ी बस में टक्कर मार दी है, जिससे एक व्यक्ति की मौत हो गई है, जबकि पाँच लोग गंभीर रूप से घायल हो गए हैं। राज्य में हजारीबाग और कोडरमा जिले में रविवार देर शाम को मूर्ति विसर्जन के दौरान झड़प होने के बाद चार जिलों में इंटरनेट सेवा बंद कर दी गई। इलाके में किसी तरह का सामाजिक विद्वेष न फैले, इस दृष्टिकोण से चार जिलों कोडरमा, हजारीबाग, गिरिडीह तथा चतरा में इंटरनेट सेवा को बंद कर दिया गया है। रांची के जगन्नाथपुर थाना क्षेत्र के हटिया हिसाक के मुस्लिम बस्ती में नासिर स्टोर दुकान और घर पर देर रात गोलीबारी हुई है। अज्ञात अपराधियों ने करीब चौदह राउंड फायरिंग की है। घटना की सूचना मिलने के बाद देर रात ही मौके पर पुलिस पहुंचकर मामले की छानबीन कर रही है। हजारीबाग में आज सुबह बड़ा सड़क हादसा हो गया। छलटा गाँव के पास सवारी गाड़ी पलटने से एक व्यक्ति की मौत हो गई है। पाँच लोग गंभीर रूप से घायल हैं, वहीं उन्नीस लोगों को हल्की चोटें आई हैं। हजारीबाग जिले के कटकम सांडी थाना क्षेत्र के लापुंग गाँव में आज सुबह एक महिला की लाश कुएँ से बरामद की गई है। मृतका के मायके वालों की ओर से दावा किया जा रहा है कि दहेज के लिए बेटी की हत्या की गई है। पुलिस मामले की छानबीन में जुटी है। जामताड़ा में मुंबई क्राइम ब्रांच का छापा पड़ा है। टीम ने जिले में रह रहे शाहनवाज फकरुद्दीन अंसारी उर्फ सन्नी को गिरफ्तार किया है। यह कार्रवाई राघवन मोहल्ले में की गई है। बताया जा रहा है कि इस अपराधी पर मुंबई में कई अलग अलग मामले दर्ज हैं। इसमें हत्या, लूट, छिनतई, चोरी, डकैती जैसे बड़े आपराधिक मामले हैं।
सरायकेला खरसावां जिले के आरआईटी थाना क्षेत्र के लंका टोला में बिजली का करंट लगने से एक नाबालिग की मौत हो गई। बताया गया है कि युवक सरस्वती पूजा की मूर्ति विसर्जन के बाद आज पंडाल के पास लगे लाउडस्पीकर को उतारने पेड़ पर चढ़ा था। उसी दौरान पेड़ के पास से गुजर रहे 11,000 वोल्ट की तार की चपेट में आने से यह हादसा हुआ। समय समय पर ईवीएम वेयर हाउस की स्थिति का निरीक्षण कर रख रखाव एवं तकनीकी उपकरणों की स्थिति से संबंधित रिपोर्ट राज्य निर्वाचन विभाग को समर्पित करना होता है। इसी क्रम में उपायुक्त रांची छवि रंजन ने आज मुरहबादी स्थित ईवीएम वेयर हाउस का निरीक्षण किया और पदाधिकारियों से सुरक्षा व्यवस्था से संबंधित जानकारी ली। रांची के उपायुक्त छवि रंजन की अध्यक्षता में आज जिला स्तरीय कोविड टास्क फोर्स की बैठक आयोजित की गई। बैठक में जिले में कोविड 19 टीकाकरण कार्य की समीक्षा की गई। समीक्षा के दौरान अच्छा प्रदर्शन करने वाले प्रखंड के बीडीओ की उपायुक्त ने प्रशंसा की, जबकि औसत से कम प्रदर्शन करने वाले बीडीओ को उपायुक्त ने कड़ी चेतावनी दी। गढ़वा पुलिस केंद्र में आज रक्तदान शिविर का आयोजन कर 12 यूनिट रक्तदान किया गया। इस मौके पर पुलिस अधीक्षक अंजनी कुमार झा ने बताया कि रक्तदान महादान है। आगे भी गढ़वा पुलिस के द्वारा रक्तदान शिविर का आयोजन किया जाएगा ताकि जरूरतमंदों को समय पर रक्त मिल सके। खूंटी जिला का पोसैया गांव सरमली मुंडाओं का ऐतिहासिक धरोहर है। हर वर्ष की भांति इस वर्ष भी मुंडाओं का वार्षिक ऐतिहासिक जतरा धूमधाम से मनाया गया। यह जतरा मुंडाओं द्वारा अपने पुरखों की याद में हर साल फरवरी महीने के पहले सप्ताह के अंत में आयोजित किया जाता है। जतरा में पोसैया और आसपास के गांव से जनजातीय समाज के लोग अपने परंपरागत गाजे बाजे के साथ शामिल होते हैं। ढोल नगाड़ों और मांदर की थाप पर जनजातीय मुंडा समुदाय एक ताल एक लय में पारंपरिक नृत्य करते हुए अपने ऐतिहासिक धरोहर का स्मरण करता है। प्रत्येक वर्ष मनाया जाने वाला ऐतिहासिक जतरा आदिवासियों के सांस्कृतिक विरासत को दर्शाता है, जिसमें बड़े छोटे महिला पुरुष सभी नाचते गाते और उत्सव मनाते हैं। सांस्कृतिक परंपरा को जीवंत बनाने के लिए जतरा में गांव समाज की सामूहिक सहभागिता होती है। मतदाता सूची विशेष संक्षिप्त पुनरीक्षण कार्यक्रम 2022 के दौरान उत्कृष्ट कार्य करने वाले पदाधिकारियों एवं कर्मियों को सोमवार को पलामू जिला निर्वाचन पदाधिकारी सह उपायुक्त शशि रंजन ने प्रशस्ति पत्र प्रदान कर सम्मानित किया। पुनरीक्षण कार्यक्रम 2022 में बेहतर प्रदर्शन करने वाले कुल छह पदाधिकारियों और कर्मचारियों को जिला निर्वाचन पदाधिकारी ने अपने कार्यालय कक्ष में प्रशस्ति पत्र देकर सम्मानित किया।
राजधानी रांची समेत राज्य भर में राजस्थान से आए पश्चिमी विक्षोभ के बाद मौसम साफ होते ही ठंड बढ़ गई है। मौसम पूर्वानुमान में बताया गया है कि 9 और 10 फरवरी को राज्य के उत्तरी तथा मध्य भागों में कहीं-कहीं गरज के साथ हल्के से मध्यम दर्जे की बारिश हो सकती है और 11 फरवरी से मौसम साफ हो जाएगा।
वो छब्बीस दशमलव आठ डिग्री सेल्सियस चाईबासा में रिकॉर्ड किया गया है और जो सबसे कम न्यूनतम तापमान है वो सात डिग्री सेल्सियस गढ़वा के कृषि विकास केंद्र में रिकॉर्ड किया गया है। और मुख्य शहरों के जो न्यूनतम तापमान है वो रांची में आठ दशमलव एक डिग्री सेल्सियस, जमशेदपुर में ग्यारह डिग्री सेल्सियस, डाल्टनगंज में आठ दशमलव तीन डिग्री सेल्सियस, बोकारो थर्मल में आठ दशमलव एक डिग्री सेल्सियस, साहिबगंज में आठ दशमलव आठ डिग्री सेल्सियस, देवघर में आठ दशमलव सात डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया। अब बात करें सिनोप्टिक फीचर की, तो आठ तारीख से एक नया पश्चिमी विक्षोभ और उससे जुड़ा साइक्लोनिक सर्कुलेशन है वो उत्तर पश्चिम भारत में सक्रिय होने वाला है, जिसकी वजह से 9 और 10 में झारखंड में भी आइसोलेटेड टू स्कैटर्ड रेनफॉल होने की संभावना जताई जा रही है।
सरस्वती पूजा के दूसरे दिन कल रविवार रहने के कारण कई पूजा समितियों द्वारा मूर्ति विसर्जन नहीं किया गया था, जिसके कारण आज इन पूजा समितियों द्वारा पारंपरिक विधि विधान के साथ प्रतिमाओं का विभिन्न जलाशयों में विसर्जन कर दिया गया। विगत 19 दिनों से आंदोलनरत पंचायत सचिव और लिपिक नियुक्ति परीक्षा की अंतिम मेधा सूची जारी करने की मांग को लेकर अभ्यर्थियों ने आज से राजभवन के समक्ष भूख हड़ताल शुरू कर दी है। अभ्यर्थियों का कहना है कि जब तक उनकी मांगें पूरी नहीं हो जाती तब तक उनका आंदोलन जारी रहेगा। रांची के मोरहाबादी मैदान तथा आसपास की 28 जनवरी से बंद फुटपाथ दुकानें कल 8 फरवरी से खुल जाएंगी। मोरहाबादी मैदान के बिजली सबस्टेशन के सामने बिरसा मुंडा स्टेडियम की दीवार से सटे स्थान, जहां साप्ताहिक बाजार के दौरान सब्जी विक्रेता दुकान लगाते हैं, वहां ठेले खोमचे लगाए जाएंगे। दुकानदार भी इस जगह पर सहमत हैं। आजादी के सफर की आज की कड़ी में जानिए स्वतंत्रता संग्राम में क्रांतिकारी सचिंद्र नाथ सान्याल की भूमिका के बारे में।
ও আমার দেশের মাটি তোমার পরে ঠেকাই মাথা।
आज की इस कड़ी में हम क्रांतिकारी स्वतंत्रता सेनानी सचिंद्रनाथ सान्याल को याद कर रहे हैं, जो 7 फरवरी 1942 को शहीद हुए थे। सान्याल हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन के संस्थापक थे। वे चंद्रशेखर आजाद और भगत सिंह जैसे क्रांतिकारियों के गुरु थे। वे शायद एकमात्र ऐसे स्वतंत्रता सेनानी थे जिन्हें दो बार अंडमान की सेलुलर जेल काला पानी भेजा गया था।
गंगा आए कहाँ से? गंगा जाए कहाँ रे?
उत्तर प्रदेश के वाराणसी में अठारह में जन्मे सान्याल अनुशीलन समिति के एक प्रमुख सदस्य थे। एक युवा के रूप में वो पंजाब और संयुक्त प्रांत में क्रांतिकारी आंदोलन के आयोजन में सक्रिय थे। सचिंद्र नाथ सान्याल ने गदर पार्टी षड्यंत्र के दौरान महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। वो रास बिहारी बोस के प्रमुख सहयोगी थे और बंगाल में आंदोलनकारियों को जोड़ने की महत्वपूर्ण कड़ी थे। आंदोलनकारी गतिविधियों के कारण सान्याल को गिरफ्तार किया गया और अंडमान निकोबार में सेलुलर जेल भेज दिया गया। वहां उन्होंने बंदी जीवन नामक पुस्तक लिखी जो अत्यधिक प्रसिद्ध हुई। उन्हें 1920 में रॉयल एमनेस्टी के तहत रिहा कर दिया गया था।
अपनी रिहाई के बाद सान्याल ने साहित्य और अखबारों के माध्यम से क्रांतिकारी संगठन को व्यापक आधार पर बढ़ावा देना जारी रखा। वे प्रतुल गांगुली, जोगेश चंद्र चटर्जी, त्रैलोक्य चक्रवर्ती, नरेंद्रनाथ सेन और प्रबोध चंद्र दास गुप्ता सहित बंगाल के प्रमुख क्रांतिकारियों के साथ साथ भारत के सभी हिस्सों में सक्रिय अन्य क्रांतिकारियों के निकट संपर्क में थे।
वो नादिया जिला कांग्रेस कमेटी की कार्यकारी समिति के सदस्य थे। वो रास बिहारी बोस और एम एन रॉय के साथ सुदूर पूर्व से भारत में हथियारों और गोला बारूद की खेप मंगाने में सक्रिय रूप से शामिल थे। असहयोग आंदोलन के बाद सान्याल, रामप्रसाद बिस्मिल और अन्य क्रांतिकारियों ने अक्टूबर 1924 में हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन एचआरए की स्थापना की।
उन्होंने एचआरए घोषणा पत्र तैयार किया, जिसका शीर्षक था द रिवोल्यूशनरी. इसे 31 दिसंबर 1924 को उत्तर भारत के शहरों में बांटा गया। 1925 में सान्याल को बांकुड़ा जिले में क्रांतिकारी नामक पत्रक लोगों में बांटने के लिए दोषी ठहराया गया और दो साल के कठोर कारावास की सजा सुनाई गई।
बाद में उन्हें लखनऊ में काकोरी षड्यंत्र मामले में अप्रैल 1927 में आजीवन कारावास की सजा सुनाई गई। उन्हें 1937 में रिहा कर दिया गया, लेकिन 1941 में द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान जापानियों के साथ मिलकर ब्रिटिश सरकार के खिलाफ साजिश रचने के आरोप में फिर से गिरफ्तार कर लिया गया। 7 फरवरी 1942 को नजरबंदी के दौरान उनकी मृत्यु हो गई। इस महान शहीद को हमारा नमन।
हम स्वतंत्रता सेनानी अकबर खान को भी याद करते हैं, जिनका जन्म 7 फरवरी 1820 को राजस्थान के करौली में हुआ था। अकबर खान कोटा राज्य सेना में एक अधिकारी थे। उन्होंने अठारह में कोटा राज्य पर ईस्ट इंडिया कंपनी के प्रभुत्व के खिलाफ भारतीय स्वतंत्रता के पहले युद्ध में सक्रिय रूप से भाग लिया। वे 15 अक्टूबर अठारह को मेहराब खान के नेतृत्व में कोटा में पॉलिटिकल एजेंसी हाउस पर हमले में शामिल हुए।
इस हमले में राजनीतिक agent captain C E Burton, उनके दो बेटे और कुछ अन्य लोग मारे गए थे। उन्होंने कोटा शासक महाराव और अंग्रेजों की संयुक्त सेना के खिलाफ कई अन्य लड़ाइयाँ भी लड़ी। मार्च अठारह में अकबर खान शहीद हुए। हम इस महान शहीद को नमन करते हैं।
हमारे social media platform Twitter, Facebook और यूट्यूब से जुड़ सकते हैं, क्योंकि खबरों से जितना बाखबर रहना जरूरी है, उससे ज्यादा जरूरी है सटीक, संतुलित और निष्पक्ष समाचार। हमारा ट्विटर हैंडल है डीडी न्यूज झारखंड और फेसबुक पेज है R N U D D K. आप हमें YouTube channel Jharkhand DD news पर भी देख और सुन सकते हैं। और अब आखिर में इस बुलेटिन के मुख्य समाचार एक बार फिर। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने राष्ट्रपति के अभिभाषण पर धन्यवाद प्रस्ताव पर हुई बहस का दिया जवाब। कहा, कोरोना काल के बाद विश्व एक नई व्यवस्थाओं की तरफ तेजी से बढ़ रहा है आगे। जनजातीय कार्य मंत्री अर्जुन मुंडा ने अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति आदेश संविधान संशोधन विधेयक 2022 आज राज्यसभा में किया पेश। सिल्क उद्योग का निरीक्षण करने गोड्डा जिले के भगैया पहुँची नीति आयोग की टीम, बुनकरों को हर संभव सहायता का दिलाया भरोसा। और खूंटी जिला पुलिस और सीआरपीएफ जवानों ने साझा अभियान चलाकर नक्सली संगठन पीएलएफआई के तीन सदस्यों को किया गिरफ्तार।
माँ कब आएगा?
अभी आएगा।
अरे बोलो ना माँ, कब आएगा?
बोला ना अभी आ जाएगा। ये ले आ गया कुआँ।
अरे कुआँ नहीं माँ, हमारे घर नल से जल कब आएगा?
नल से जल?
अरे गुड्डी, बहुत जल्दी आएगा पानी। जल जीवन मिशन आ चुका है। हम एक कदम उठाएँगे तो सरकार दस कदम उठाएगी।
सच? तुम्हारे मुँह में घी शक्कर।
घी शक्कर नहीं माँ, स्वच्छ जल।
2024 तक देश के सभी 19 करोड़ घरों में पहुंचेगा पीने का साफ पानी। अब होगा हर घर जल। जल जीवन मिशन। जल शक्ति मंत्रालय, भारत सरकार।
नमस्कार, वेल डन इंडिया के आज के इस अंक में एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। हम सभी भारतीय हैं और हर भारतीय का मूलभूत अधिकार होता है रोटी, कपड़ा और मकान। कपड़ा और मकान छोड़िए, आज के वक्त में अभी भी ऐसे कुछ लोग हैं जिन्हें दो वक्त की रोटी भी नहीं नसीब होती। ऐसे लोगों को रोटी पहुँचाने का काम करती है तृष्णा। आइए जानते हैं क्या है तृष्णा।
तृष्णा कोई सरकारी या गैर सरकारी संस्था नहीं, बल्कि बोकारो वासियों का निस्वार्थ एवं संगठित प्रयास है, जिसका उद्देश्य दिव्यांगों, मानसिक एवं शारीरिक रूप से असक्षम असहाय लोगों का सर्वांगीण विकास करना है। इस उद्देश्य में कोई रुकावट न आए, इसलिए तृष्णा में कोई अध्यक्ष, सचिव, कोषाध्यक्ष का कॉन्सेप्ट नहीं है। तृष्णा के सभी मेंबर बराबर हैं और सभी गरीबों की सहायता करने की भावना से जुड़ अपनी ज़िम्मेदारी निभाते हैं।
तृष्णा की शुरुआत तीन जून 2019 को हुई थी और जहाँ तक मुझे याद है तृष्णा की शुरुआत बहुत ही इनफॉर्मल तरीके से हमारे कार्यालय में किसी का विदाई समारोह था और विदाई समारोह के बाद जो भोजन हमारे पास बचा हुआ था उस पर हम लोग डिस्कस कर रहे थे।